हेलो नमस्ते दोस्तों, Anirudh Academy में आपका स्वागत है। हमने दोस्तों हिंदी व्याकरण को एकदम बेसिक से स्टार्ट किया है। यदि आपने पहले के video नहीं देखे हैं तो मैंने playlists का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आज हम बात करते हैं सर्वनाम की। हमने पद की बात की थी, पद में पहले क्या आया, संज्ञा आई। अब पद का ही दूसरा रूप क्या है, सर्वनाम। अब सर्वनाम से आपको कोई चीज़ समझ में आ रही है। सर्व मतलब, सर्वनाम मतलब सबका नाम। संज्ञा क्या थी, एक निश्चित चीज़ का जो नाम होता है उसको बोलते हैं संज्ञा। जो एक निश्चित प्रॉपर उसकी पहचान होती है उसको हम संज्ञा बोलते हैं। और सर्वनाम का मतलब होता है सबका नाम। अब ये सर्वनाम में क्या होगा, जैसे अगर हम कहें कि राम का पता चल गया है, राम अपने लिए कि मेरा नाम है, लेकिन अगर कहें कि मैं का प्रयोग कोई भी कर सकता है तो मैं क्या होगा, मैं होगा आपका सर्वनाम। ऐसे ही तुम भी सर्वनाम, आप ये भी सर्वनाम। तो जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं वो हमारे सर्वनाम कहलाते हैं। अब ये सर्वनाम कौन-कौन से होते हैं, देखिए सर्वनाम के छह भेद होते हैं। नंबर एक है आपका पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम में क्या है, इसमें पुरुष का मतलब पुरुष नहीं है। देखिए पुरुष तीन प्रकार के होते हैं, पुरुष के तीन भेद होते हैं। नंबर एक होता है उत्तम पुरुष, नंबर दो होता है मध्यम पुरुष और नंबर तीन होता है अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष में मैं, मेरी, मेरा और मध्यम में आप ये समझकर चलिए कि दो आदमी हैं, कि एक मैं हूँ और एक तुम हो और कोई एक तीसरा है वो आपका अन्य पुरुष है। ये जो उत्तम है वो मैं हूँ। मध्यम में क्या हुआ, जो उसके सामने दूसरा खड़ा है, तुम, तुम्हारा, तुमसे हो गया। और जो ये बीच का होगा, जो उसके सामने होगा वो होगा उसका मध्यम पुरुष। और अन्य पुरुष क्या होगा, जैसे वह, उसे, उसने, जो किसी तीसरे के बारे में बात हो गई वो क्या हो गया आपका अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष में क्या होगा, मैं क्या होगा उत्तम पुरुष, तुम किस में चला जाएगा मध्यम पुरुष में, और वह वो चला जाएगा अन्य पुरुष में। ये तो हो गए आपके पुरुषवाचक सर्वनाम। उत्तम पुरुष जब स्वयं के लिए बात की जाती है, मध्यम पुरुष जो सामने वाले के लिए बात की जाती है, और अन्य पुरुष में हम किसी तीसरे के लिए बोलते हैं। जब हम दो आदमी अगर आपस में बात कर रहे हो, जब हम किसी तीसरे की बात करते हैं तो वह हमारा अन्य पुरुष में चला जाता है।
फिर आता है हमारा निश्चयवाचक सर्वनाम। नंबर दो, निश्चयवाचक सर्वनाम, जिसका पूरी तरह से निश्चय हो। देखिए सेंटेंस आपको समझना भी है और देखना भी है कि क्या चीज़ है, किसके साथ लगी हुई है। जिसका पूरी तरह से निश्चय हो वो देखिए निश्चयवाचक सर्वनाम में आता है। वह, यह, ये चीज़ आती हैं। अगर आपके पास शब्द है कि यह मेरा घर है, यह मेरी किताब है, तो इसमें क्या हुआ, यह निश्चयवाचक सर्वनाम है। यह मेरी किताब है तो वो निश्चित कर रहा है कि निश्चयवाचक सर्वनाम हो गया है। तो यह और वह क्या है, एक निश्चयवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो शब्द हैं, यह या फिर वह, अगर ये आपके आए अकेले में तब तो होते हैं ये आपके निश्चयवाचक सर्वनाम, लेकिन अगर आए ये आपकी किसी संज्ञा के साथ, मान लीजिए संज्ञा क्या है, किताब है, घर है, यहाँ तो यह और वह अकेला है, किसी संज्ञा के साथ नहीं है, सर्वनाम के साथ है। यह मेरा घर है, यह मेरी किताब है, यह अकेले की बात कर रहा है, किसी भी आपके संज्ञा के साथ नहीं है। लेकिन अगर किसी संज्ञा के साथ आ जाए, जैसे यह घर मेरा है, पहले क्या था, यह मेरी किताब है, जब यह किसी संज्ञा के साथ आएगा तो जो आपका यह होता है वह सर्वनाम ना होकर तब ये आपका विशेषण कहलाएगा। तो याद क्या रखना है आपको, यह वह आपके अकेले में आए तो निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाएंगे, लेकिन अगर ये किसी संज्ञा के साथ आएंगे तो ये आपके विशेषण कहलाएंगे। अब हम बात करते हैं अनिश्चयवाचक सर्वनाम की। ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम क्या है, अनिश्चयवाचक शब्द कौन से होते हैं, वो होंगे कोई भी, कुछ भी, कुछ ना कुछ, कोई ना कोई। जब ये वाले शब्द आते हैं वह अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे आप कुछ लिख रहे हो, निश्चित तो नहीं है कि क्या लिख रहे हो, आप पोएम लिख रहे हो या आप निबंध लिख रहे हो, तो ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम रहेगा, निश्चय तो नहीं होगा। या आपको कहा जाए कुछ भी ले आओ, या आपसे कोई पूछे कि क्या लेके आऊं, जैसे आप खाना खाने बैठते हो तो आपसे कोई पूछे क्या खाओगे, तो कहते हैं कुछ भी खा लेंगे, निश्चय तो नहीं है। तो जहाँ पे कुछ भी कोई भी शब्द आते हैं वहाँ आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम होता है। इसके बाद दोस्तों आता है आपका संबंधवाचक सर्वनाम। ये क्या होता है, जब किसी सर्वनाम का किसी दूसरे सर्वनाम के साथ संबंध दिखाया जाए तो वहाँ पर आपका संबंधवाचक सर्वनाम होता है। इसमें आपके जो शब्द हैं वो जो सो का प्रयोग होता है, जैसे कि जो आया है सो जाएगा। इसमें कौन सा सर्वनाम होगा आपका, संबंधवाचक सर्वनाम। तो ये हो गया आपका संबंधवाचक सर्वनाम।
इसके बाद आएगा आपका नंबर पाँच पर प्रश्नवाचक सर्वनाम। इसमें क्या होगा, जहाँ पर प्रश्न वाले जो शब्द होते हैं, जैसे क्या, कौन, जब इन वाले शब्दों का प्रयोग होता है वहाँ पर आपके प्रश्नवाचक सर्वनाम होंगे। जैसे कि क्या कर रहे हो, क्या हो रहा है, कौन आया है, कौन जाएगा, तो यहाँ क्या है, यहाँ होगा आपका प्रश्नवाचक सर्वनाम। इसके बाद नंबर छः होता है निजवाचक सर्वनाम। अब निजवाचक सर्वनाम से भी समझ गए होंगे आप कि इन शब्दों का क्या अर्थ होता है। निज मतलब निजी, अपने लिए हम जो शब्द प्रयोग करते हैं वो आते हैं हमारे निजवाचक सर्वनाम में। जैसे अपने आप के लिए अगर कोई बात करते हैं, मैंने ये किताब अपने लिए खरीदी है, तो यहाँ निजी अपनी बात हो रही है, वहाँ होगा आपका निजवाचक सर्वनाम। तो आपकी संज्ञा हो गई, ये आपके सर्वनाम हो गए। सबसे पहले कौन सा था आपका? पुरुषवाचक सर्वनाम, फिर निश्चयवाचक सर्वनाम, फिर अनिश्चयवाचक सर्वनाम, फिर संबंधवाचक सर्वनाम, फिर प्रश्नवाचक सर्वनाम और फिर निजवाचक सर्वनाम। इसी को कंटिन्यू करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। यदि आपको video अच्छा लगा हो तो video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। video देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।